नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में फिर आंदोलन की राह पर टेट पास सहायक अध्यापक। राज्य भर के टेट पास सहायक अध्यापक, पारा शिक्षक एक मांग वेतनमान की मांग को लेकर एक बार फिर व्यापक आंदोलन शुरू करने की तैयारी कर रहे हैं। वर्तमान में हर दिन दो दो जिलों के टेट पास सहायक अध्यापकों ने राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन कार्यक्रम चला रखा है। जे टेट सफल सहायक अध्यापक समन्वय समिति ने रविवार को Ranchi में सभी जिलों से आए जनप्रतिनिधियों के साथ मैराथन बैठक की और आंदोलन को और धारदार बनाने का फैसला लिया है। इस फैसले के तहत राज्य के सभी मंत्रियों और सत्ताधारी दलों के विधायकों का आवास का घेराव किया जाएगा। इसके साथ साथ सभी जिले में स्थानीय स्तर पर एक मांग वेतनमान के नारे के साथ मार्च भी निकाला जाएगा। इसके बाद भी अगर मांगे पूरी नहीं होती तो 15 नवंबर को राज्य स्थापना दिवस के मौके पर झंडा लेकर राज्य भर से टेट पास पारा शिक्षक Ranchi में प्रदर्शन करेंगे। Ranchi से दूसरा वंदे भारत एक्सप्रेस रवाना। Jharkhand की राजधानी Ranchi से रविवार को दूसरे वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत हो गई है। यह ट्रेन Ranchi से हावड़ा तक चलेगी। Ranchi रेलवे स्टेशन पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन के साथ Ranchi के सांसद संजय सेठ, सांसद आदित्य साहू, सांसद महुआ मांझी, खेल मंत्री हफीजुल हसन, पूर्व उप महापौर और भाजपा के वरिष्ठ नेता संजीव विजयवर्गीय मौजूद रहे। Ranchi स्टेशन से हावड़ा के लिए करीब बारह बजकर चालीस मिनट पर ट्रेन को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। ट्रेन को रवाना करने से पूर्व राज्यपाल ने ट्रेन का जायजा लिया और ट्रेन में बैठे बच्चों और यात्रियों से बातचीत कर उन्हें शुभकामनाएं दी है। ट्रेन में बच्चों से बातचीत करने के दौरान राज्यपाल ने सभी बच्चों को ट्रॉफियां भी बांटी। भारत ने पहले दिन पांच पदक से किया आगाज। भारत ने एशिया खेलों में शानदार शुरुआत की है। भारतीय खिलाड़ियों ने पदक स्पर्धाओं के पहले ही दिन तीन रजत सहित पांच पदक जीते हैं। इनमें से तीन पदक नौकायन में और दो निशानेबाजी में हासिल किए। भारत अंक तालिका में सातवें स्थान पर है, जबकि मेजबान चीन उन्नीस स्वर्ण सहित उनतीस पदकों के साथ शीर्ष पर है। बता दें, पहला पदक नौकायन खिलाड़ियों ने दिलाया है। अर्जुन लाल जाट और अरविंद सिंह ने पुरुष लाइटवेट डबल स्कॉल स्पर्धा में छह सौ अट्ठाईस पॉइंट अठारह सेकेंड समय के साथ रजत पदक जीता। वहीं चीन के जुंजी फान और मानसून ने स्वर्ण पदक हासिल किया।
ट्रेन डाका कांड में केस दर्ज, गिरफ्तारी को छापे तेज। संबलपुर से जम्मू जा रही संबलपुर जम्मू तवी एक्सप्रेस ट्रेन में शनिवार देर रात हुई भीषण डकैती में पुलिस के दर्ज कर अपराधियों की धरपकड़ में जुट गई है। इसके लिए छापेमारी की जा रही है। बता दें कि शनिवार रात 10 से 15 हथियारबंद नकाबपोश ने लातेहार और बरवाडीह स्टेशन के बीच अंजाम को दिया था। इस दौरान दर्जन भर यात्रियों से करीब एक लाख नकद समेत 10 लाख रुपए से अधिक की संपत्ति लूट की गई थी। इस दौरान यात्रियों से मारपीट भी की गई थी। इसमें घायल सात यात्रियों का डाल्टनगंज में इलाज किया गया। यात्रियों ने बताया है कि लूटपाट के दौरान अपराधियों ने आठ राउंड फायरिंग भी की है। ट्रेन की बोगी से एक खोखा भी बरामद हुआ है। सेना में अग्निवीरों का कोटा 50 प्रतिशत करने की तैयारी। रक्षा मंत्रालय अग्निवीरों के अस्थायी किए जाने की प्रतिशत को बढ़ाकर 50 करने पर विचार कर रहा है। सूत्रों ने यह जानकारी दी है। पिछले साल लागू की गई अग्निवीर योजना में चार वर्ष के बाद 25 फीसदी तक जवानों को एक परीक्षण प्रक्रिया के बाद अस्थायी करने का प्रावधान है, जबकि शेष को एक तय राशि के साथ सेवा से अलग कर दिया जाएगा। बता दें, थल, जल और नभ तीनों सेना में यही प्रक्रिया अपनाई गई है। सूत्रों के अनुसार योजना में सुधार को लेकर अनेक सुझाव नेताओं, सेनाओं की ओर से मिले हैं। खासकर नौसेना और वायुसेना का कहना है कि चार साल में पचहत्तर फीसदी प्रशिक्षित अग्निवीरों को घर भेजने से उसे नुकसान है। जैसे ही वे तकनीकी कार्य में दक्ष होंगे, उनका सेवाकाल पूरा हो जाएगा। नौसेना और वायुसेना में ज़्यादातर सैनिक तकनीक कार्य करते हैं। थल सेना में भी काफ़ी शाखाओं में जवानों को तकनीकी कार्य करना होता है। सूत्रों ने कहा है कि सुझाव पर विचार किया जा रहा है। Jharkhand के सरकारी शिक्षकों को मिलेगा एमएसीपी का लाभ। Jharkhand के शिक्षकों को एमएसीपी का लाभ मिलेगा। इसके लिए Jharkhand सरकार ने बिहार से सरकार से सरकारी स्कूलों को दिए एमएसीपी के लाभ संबंधी जानकारी मांगी है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक सुनील कुमार ने बिहार के प्राथमिक शिक्षा व माध्यमिक शिक्षा को पत्र लिखकर इसके संकल्प की मांग की है। निदेशक ने स्पष्ट किया है कि Jharkhand के शिक्षकों को अन्य राज्यकर्मियों के समान एमएसीपी का लाभ दिया जाना है। शिक्षकों को 10 साल, 20 साल और 30 साल की सेवा के आधार पर एमएसीपी का लाभ दिया जाना है। इसके लिए बिहार में शिक्षकों को दिए जा रहे एमएसीपी की जानकारी दी जाए ताकि उसकी समीक्षा कर Jharkhand सरकार अपने राज्य के शिक्षकों को लाभान्वित कर सके। Cm Hemant के पत्र की आज ईडी करेगी समीक्षा। Ranchi जमीन घोटाले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के Jharkhand हाईकोर्ट में याचिका दायर करने और ईडी को भेजे पत्र के बाद की स्थिति पर सोमवार की समीक्षा होगी। ईडी के अधिकारी यह तय करेंगे कि आगे एजेंसी का क्या रुख होगा।
एजेंसी के अधिकारियों को जानकारी मिली है कि Cm Hemant सोरेन ने पीएमएलए की धारा 50 व तिरसठ की वैधता को चुनौती दी है। इन धाराओं को भारतीय संविधान के प्रतिकूल बता याचिका दी गई। ऐसे में इस मामले की सुनवाई हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच में होगी। वहीं इन धाराओं को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व में भी सुनवाई पर अपना रुख स्पष्ट करते हुए वैधता स्वीकार की थी। ऐसे में ईडी मुख्यमंत्री के खिलाफ आगे कार्रवाई कर सकती है। बच्चों, महिलाओं को तस्करी से बचाने के लिए गांवों में चलेगा अभियान। Jharkhand के बच्चों और महिलाओं को ट्रैफिकिंग, बाल श्रम, बाल विवाह और शोषण से बचाने के लिए Jharkhand राज्य विधिक सेवा प्राधिकार झालसा सौ दिनों का विशेष अभियान चला रहा है। यह अभियान राज्य के तीस हजार से अधिक गांवों में चलाया जाएगा। बता दें कि हाल ही में इस अभियान की शुरुआत सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस और राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकार के कार्यकारी अध्यक्ष जस्टिस संजय किशन कौल ने की थी। अभियान चलाने के लिए उन इलाकों का चयन किया गया है जहां बाल तस्करी के मामले अधिक होते हैं। उन इलाकों के बच्चों और महिलाओं को जागरूक किया जाएगा ताकि वे तस्करी का शिकार न हो सके। ऐसे बच्चों की शिक्षा, शोषण और अन्य विकास की जरूरत को जिला स्तरीय बाल संरक्षण यूनिट और जिला बाल कल्याण समिति के माध्यम से पूरा किया जाएगा। Jharkhand से मानसून वापसी अक्टूबर में। Jharkhand में मानसून अगले चार दिनों तक कमजोर रह सकता है। देश से मानसून वापसी की प्रक्रिया अगले 24 घंटे में शुरू होने वाली है। यह प्रक्रिया राजस्थान से शुरू होगी तथा देश के उत्तरी भागों समेत अगले पंद्रह दिनों में Jharkhand से वापसी होगी। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक Jharkhand में मानसून वापसी की प्रक्रिया अक्टूबर के पहले सप्ताह के बाद शुरू हो सकती है, लेकिन मानसून सीजन की अवधि एक जून से लेकर तीस सितंबर तक होगी। राज्य में अभी भी अट्ठाईस फीसदी कम बारिश दर्ज हुई है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार राज्य में तीस सितंबर तक कहीं कहीं हल्के बादल छा सकते हैं। रेल टेका आंदोलनकारियों को बिना शर्त रिहा करने की मांग। टोटेमिक कुर्मी विकास मोर्चा ने रेल टेका आंदोलनकारियों को बिना शर्त रिहा करने की मांग की है। मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष शीतल ओहदार ने रविवार को Ranchi के एक होटल में आयोजित प्रेस वार्ता में यह मांग रखी है। ओहदार ने कहा है कि हजारों की संख्या में 20 सितंबर को कुर्मी समाज के लोग अपने पारंपरिक वेशभूषा, पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ आंदोलन में शामिल हुए थे, परंतु साजिश के तहत कुर्मी आंदोलन को दबाने के लिए मनोहरपुर के घाघरा में रात के अंधेरे में युवाओं और महिलाओं पर लाठीचार्ज किया गया। कईयों को जेल भी भेज दिया गया, जिसकी कुर्मी समाज निंदा करता है। अगर मांग नहीं मानी गई तो विरोध होगा।
स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता 25 सितंबर को करेंगे जन सुनवाई। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता 25 सितंबर को जन सुनवाई करने वाले हैं। इसके लिए सभी लोगों को तय समय पर प्रदेश कांग्रेस पार्टी ऑफिस पहुँचने के लिए कहा गया। कांग्रेस के मंत्रियों के जन सुनवाई कार्यक्रम का दूसरा चक्र सोमवार से शुरू हो रहा है। बता दें, कांग्रेस आलाकमान के आदेश पर हेमंत सोरेन सरकार में शामिल कांग्रेस कोटे के चारों मंत्री रोटेशन से हर सोमवार को जनता की शिकायतों को दूर करने के लिए जन सुनवाई कर रहे हैं। 28 अगस्त को राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने इसकी शुरुआत की थी। जनसुनवाई का एक चक्र पूरा हो जाने के बाद सोमवार 25 सितंबर को फिर स्वास्थ्य मंत्री जनसुनवाई करेंगे। कांग्रेस कार्यालय में 11 बजे पूर्वाह्न से लेकर 1 बजे तक का समय जनसुनवाई के लिए निर्धारित किया गया है। कुर्मी समाज के लोगों ने सरकार को दी चेतावनी। 20 सितंबर को Ranchi में कुर्मी समाज के द्वारा किए गए रेल आंदोलन के माध्यम से की गई मांग पर आदिवासी समाज के नेताओं ने विरोध जताया, जिस पर कुर्मी समाज ने आदिवासी समाज के नेताओं और राज्य सरकार को जवाब देते हुए कहा है कि यदि कुर्मी को अनुसूचित जनजाति में शामिल नहीं किया गया तो आने वाले वक्त में कुर्मी समाज का आंदोलन भी और उग्र होगा। बता दें, Jharkhand में कुर्मी आंदोलन अब राजनीतिक रूप लेता जा रहा है। Jharkhand का कुर्मी समाज अब राज्य सरकार को घेरे में लेते हुए सवाल पूछ रहा है। कुर्मी विकास मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष शीतल ओहदार ने कहा है कि जिस प्रकार से 20 सितंबर को राज्य सरकार ने पहले वार्ता के लिए आश्वासन दिया और बाद में पुलिस से लाठियां चलवाई, ये ठीक नहीं है। गैंगस्टर प्रिंस खान की गिरफ्तारी जल्द, डीजीपी अजय कुमार। Jharkhand के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने रविवार को बोकारो क्लब में समीक्षा बैठक की। इसके बाद पत्रकारों से बातचीत में कहा है कि धनबाद के लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। प्रिंस खान की हर गतिविधि पर पुलिस की कड़ी नज़र है। विभिन्न पुलिस एजेंसी अपना काम तेजी से कर रही है, वह जल्द ही पुलिस गिरफ्त में होगा। बता दें, कोयलांचल सहित Jharkhand के सभी संगठित अपराधियों की सूची अपडेट हो रही है। हर अपराधियों के मंसूबों को ध्वस्त करने का काम किया जाएगा। धनबाद, बोकारो या राज्य का कोई भी जिला हो, कहीं भी किसी तरह की आपराधिक गतिविधि को चलने नहीं देंगे। अपराधियों के हर मंसूबों को ध्वस्त करेंगे। पटना हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस पहुँची जसीडीह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्रेन नंबर जीरो दो तीन चार आठ पटना हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस का नई दिल्ली से ऑनलाइन हरी झंडी दिखाकर उद्घाटन किया। शाम चार बजकर अड़तीस मिनट पर वंदे भारत ट्रेन पटना से जसीडीह स्टेशन पहुँची। जसीडीह स्टेशन पर भव्य समारोह में वंदे भारत ट्रेन का स्वागत किया गया। मुख्य अतिथि गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे, देवघर विधायक नारायण दास व डीआरएम चेतनानंद सिंह ने हरी झंडी दिखाकर छह बजकर इक्यावन मिनट में जसीडीह स्टेशन से वंदे भारत को रवाना किया। बता दें, सांसद, विधायक व डीआरएम वंदे भारत ट्रेन पर सवार होकर मधुपुर की ओर निकल गए।
सरकार पर बरसे बाबूलाल, कहा कारोबारियों की हो रही हत्या। भारतीय जनता पार्टी के Jharkhand प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने एक बार फिर सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर हमला बोला है। बाबूलाल मरांडी ने सीएम का नाम लेकर कहा है कि दलालों लुटेरों को उनकी सरकार ए के सैंतालीस की सुरक्षा दे रही है। Jharkhand के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी रविवार को पश्चिमी सिंहभूम के मझगांवा में बीजेपी की संकल्प यात्रा को संबोधित कर रहे थे। जनसभा को संबोधित करते हुए मरांडी ने कहा है कि Jharkhand की कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है, अपराधी बेलगाम हो गए हैं। उन्होंने कहा है कि महज छह महीने में राज्य के विकास में योगदान देने वाले तेईस कारोबारियों की हत्या हो चुकी है। इनमें से नौ ऐसे व्यापारी थे जिन्होंने पुलिस को लिखित आवेदन देकर सुरक्षा की भी मांग की थी। Ranchi हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस का पीएम मोदी ने किया शुभारंभ। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक ही सोच है, विकास। उनका लक्ष्य है कि समाज के अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्तियों तक सरकार की योजनाओं का लाभ पहुंचे। इसी कड़ी में उनके द्वारा Jharkhand के एक और वंदे भारत ट्रेन का शुभारंभ किया गया। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 27 जून 2023 को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से Ranchi पटना वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन किया गया था। यह ट्रेन सिर्फ परिवहन का साधन नहीं है, बल्कि प्रगति और विकास की प्रेरणा भी है। इससे आर्थिक विकास को बढ़ावा मिलेगा। कुर्मी एसटी नहीं थे, प्रमाण है तो हाई कोर्ट में जाए, सालखान मुर्मू। आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखान मुर्मू ने जमशेदपुर के कदमा स्थित आवासीय कार्यालय में संवाददाता सम्मेलन का आयोजन किया। उन्होंने कहा है कि कुर्मी महतो प्रतिनिधि सोमवार को Jharkhand के मुख्य सचिव और ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर से अपने दावों के लिए मिलने वाले हैं। इसका आदिवासी सेंगेल अभियान विरोध करता है। कुर्मी आदिवासी केवल आरक्षण का लाभ लेने के लिए एसटी बनना चाहते हैं। यदि सचमुच में कुर्मी महतो के पास एसटी होने का कोई प्रमाण है तो उन्हें पूरे तथ्य के साथ हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए। रेल रोड चक्का जाम कर बेवजह जनता को भ्रमित और तबाह करना उचित नहीं है। सालखान मुर्मू ने कहा है कि तेरह करोड़ असली आदिवासी का अभी तक विकास नहीं हो सका है। इसके लिए कमीशन का गठन कर जांच होनी चाहिए। लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटा झामुमो। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा मिशन 2024 की तैयारियों में पूरी मजबूती के साथ जुट गया है। इसी कड़ी में लगातार जिला कमेटियों की अलग अलग बैठक मुख्यालय में बुलाई जा रही है। अभी तक तेरह जिला कमेटियों की बैठक हो चुकी है। इस बैठकों में कमेटियों को मतदान केंद्रों यानी बूथों तक मजबूती का टास्क दिया जा रहा है ताकि आगामी चुनावों में मोर्चा का प्रदर्शन बेहतर हो सके। बता दें 2024 इस मायने में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के लिए महत्वपूर्ण है कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव इसी साल होंगे। धन्यवाद।